पुपांचा सेमिति कुटब बिहार जिसे आयुजुद किया जा रहा है छठी पूजा के लिए और हम आगे दिखाते हैं आपको पुपांचा सेमिति कुटब बिहार के लिए और हम दिखा रहे हैं आपको बैक कैमरे से जो काफी भारी मात्रा में यहां भीड़ जूती हुई है यह काफी बड़ा घाट है यहां पे जो काफी जनसंख्या में लोग एकत्रित होते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं काफी भारी मात्रा में लोगों का जमाव हुआ है यह पुर्बांचल समिति कुटब बिहार है जो दिन्ली के लगगड़ के करीब पड़ता है यह द्वारी का शेक्टर दुनीज में लगता है तो यह देखें जैसे कि पुर्बांचल के लोग बिहार के लोग यहां पे सब छट पूजा मनाने के लिए कतिर्श हुए हैं और सब यहां पे अंदर जाके जो छट घाट है यहां पे पानी में जो पूजा आरपन किया जाता है करते हैं और यह अंदर का सीन है जिसे हम बीच में आके दिखा रहे हैं चारों तरफ चारों त दुंद के बीच में हैं जो प्रावत प्रावर गया है क्योंकि उतना पानी भरणा तो उंकिन भ'. बीच में यहां पे और सारे आयोजन किये जाते हैं राम लीला उगेरा विपावली का तो किनारे किनारे पानी भर दिया गया है इसी में छट्थी का पर्व मनाया जा रहा है जो काफी भारी मात्रा उभी लगी हुई है जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पे लोगों द्वारा काफी उस्था से यह पर्व मनाया जाता है जो बिहार की लोग है कहीं भी आप जाएंगे अगर छट्थी का पर्व होगा तो बिहार राज की लोग या तो अपने स्टेट चले जाएंगे या फिर वहां पे छट्थ पूजा मनाने का बेउस्था किया जाता है ये बिहार का काफी प्राचीन त्योहार है जो मनाया जाता है ये दिपावली के छठे दिन पड़ता है क्योंकि छठ बोला जाता है जो 60 दिन होता है हिंदी कलेंडर का तो ये यहाँ पे छोटे छोटे वो बनाये गए है जिस पे सब पूजा पाट करते हैं लोग पूरी दम पत्ती के साथ पती पत्नी दोनों पानी में खड़े भी रहते हैं हम पुड़ा सा लेट आए कि हमें बहुत ज्यादा पता नहीं था तो भीड काफी लगी हुई है जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पे लोग काफी आजसा से यह पर्व मनाते हैं जो पती पत्नी के द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है देखिए यह सब पूजा अरपन कर रहे हैं और पूजा सब कर करके अपने अपने घर को जा रहे हैं क्योंकि पान डाल खाली खाली सा दिख रहा है हम आए हैं लेट जो भीणे विश्रे लोग हो भी धीरे धीरे आ रहे हैं कि सूर के ठलने तक यह आके इसमें परवेश करके निकल जाते हैं फिर सुबह सुबह सूर निकलने के पहले इसे फिर पाने में आके इस बर्व का समापन करते हैं और कंगर हमें भी खास जानकारी नहीं ही सफ्षर्ब के बारे में फिर भी हम भी पूर्बांचा से हैं तो हमें भी कुछ यह को दिखा रहें आपको Attke zितने देखि रहे हैं धीरे धीरे Teacher घाट बना हुआ था दो छोटे छोटे थे और यह बड़ा था तो हम पहले अपने घर के पास वाले पे गए थे जो फोईला बिहार में पढ़ता है जो छट घाट इधर बने हुए थे पर इसके बाद यहां पर आए तो यहां थोला सा साम हो गया लोग हमें अपने घर को चले जिसके देख रहे हैं यह पानी है उसकी समय के लिए भाणा जाता है जिसे शट्थिक पूजा आна तो भाणाप बरसास में यहां पानी चत्रेवल दोता है ९ह पर Sec还 पंणाने के लिए पानी यहां पे डाला गिया है सरकार के द्वारा रोस्था वह 17 प्ल thereby प्रसाशन पर गेट पे इनाथ इनाध किया गए चाहर क्या झालंडीए है चुत अक्स के लिए अधने कर्केत कआथ भारी अतर्फित्व अधना यान इंद slack कि है हम यहां आने में नेख हो गया है क्योंकि अधिस्ता पार्वान के रहते ही उठाया जाता है अगले सुबह दोर्श में इसे फूर भगवान की आर्श देके इसे तोड़ा जाता है तो अमलेट हो रहे हैं फिर भी यहां पर अभी लोग आ रहे हैं यह काफी बड़ा फुल बनाया गया है जो कि इसमें यह पॉल पर भी अच्छे से बनाया जाता है जो कि देखने के लिए यह ज्यादा मात्रा में बनाया जाने वाला फर्व है इसे छटी बहिया पूजा कहते हैं तो अर्श किया जाता है हमारे तीन किलोमेटर के इंकर चार पांच ऐसे छटी घाट बनाए गये थे हम दो वीडियो में कबर करेंगे अभी आज अभी हम पुर्वांचल छटी समीती कुतुब बिहार से जा रहे हैं घर की तरफ यहां पे काफी भीड था बाइक निकालना मुस्किल था और लोग घर को जा रहे हैं क्योंकि अधेरा हो चुका है तो अपर लोग भी हार से चलते हैं क्योंकि अभी हार से चलते हैं